हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। मैं हूँ उमा और आपका स्वागत है मेरी किचन में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक microwave हैक सो सर्दियों में आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। सर्दियों में अक्सर हमें बहुत सारी सब्जियों को भाप लगानी होती है या फिर जल्दी से उन्हें गलाना होता है। तो कैसे आप सब्जियों को भाप लगा सकते हैं या फिर उन्हें हाफ़ ब्लांच कर सकते हैं। जैसे हमें सब्जियों को ब्लांच करना होता है या भाप लगानी होती है या फिर स्टीम करनी होती है ना सब्जियाँ, तो आप कैसे microwave में सब्जियों को स्टीम कर सकते हैं, इसके लिए आज मैंने ये स्पेशल वीडियो बनाया है। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आजकल जैसे आंवले आ रहे हैं, हम आंवले का अचार बनाते हैं, जैम बनाते हैं, मुरब्बा, छुंदा वगैरह बनाते हैं, तो कैसे आप इसको microwave में स्टीम कर सकते हैं और वो भी बहुत ही कम समय में। तो चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने 500 ग्राम आंवला ले लिए हैं। जो भी सब्ज़ी आपको स्टीम करनी है, मतलब भाप लगानी है, और यहाँ पे मैंने आंवला लिया है। आप चाहें तो आलू ले सकते हैं, गोभी ले सकते हैं या फिर आलू गोभी मटर वगैरह मिक्स करके ले सकते हैं। जो भी कोई सब्ज़ी आपको पहले भाप लगानी है ना, उसको पहले आप बहुत अच्छे से धो लें और धो के किसी साफ़ कपड़े से पोंछ लें। पोंछना वैसे ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, लेकिन मैं यहाँ पे इसका अचार बनाने वाली हूँ तो इसलिए मैंने यहाँ पे इसको पोंछ के ले लिया है। अगर आप आलू को भाप लगाना चाहते हैं तो आलूओं को धो के छील के अच्छे से उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लें। गोभी को भी इसी तरह से धो के काट लें, मटर को भी छील लें। जो भी सब्ज़ी आपको भाप लगानी है ना, उसको आप छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लें और अच्छे से पहले धो लें। अब किस बर्तन को यूज़ करें microwave में भाप लगाने के लिए, तो इस तरह से कांच के और ये जो हैवी टाइप के मतलब मोटे कांच के जो बर्तन होते हैं ना, ये आप यूज़ कर सकते हैं microwave में कुकिंग करने के लिए। ये देखिए, इस तरह से हैवी कांच होना चाहिए, बहुत ज़्यादा एकदम पतला सा कांच का कटोरा या फिर कोई बर्तन आपको नहीं यूज़ करना है। हैवी टाइप का होना चाहिए, मतलब भारी बर्तन होना चाहिए कांच का, मोटे तले का, और भारी होना चाहिए अच्छा खासा। अगर आप पतला बर्तन यूज़ करेंगे ना तो microwave की गर्माहट से ना अंदर ही क्रैक हो जाएगा, तो इसलिए पतले कांच का बर्तन आप microwave में ना यूज़ करें। अगर आपके पास इस तरह का माइक्रो कांच का बर्तन नहीं है तो इस तरह का जो हैवी प्लास्टिक का आता है ना, ये देखिए, ये अच्छा खासा एकदम सॉलिड प्लास्टिक का है, फूड ग्रेड का होना चाहिए। फूड ग्रेड प्लास्टिक का इस तरह का बर्तन आप microwave में यूज़ कर सकते हैं। देखिए बिल्कुल सॉलिड है ये, और ये ना मेरे microwave के साथ ही आया है। microwave के साथ भी एक बर्तनों की किट आती है, अगर वो आपके पास आई है ना, वो आपके पास है, तो आप उसमें से इसी तरह का प्लास्टिक का कोई बड़ा कटोरा यूज़ कर सकते हैं सब्जियों को भाप लगाने के लिए या फिर उबालने के लिए। यहाँ पे मैं ये देखिए इस तरह का मेरे मेरे microwave के साथ ही आया था और इसके साथ ढक्कन भी है। अगर आपके पास इस तरह का नहीं है तो ये जो हलवाई वाले डब्बे आते हैं ना हमारे पास, मिठाइयों के डब्बे इस तरह के वाइट जो थोड़े हैवी टाइप के होते हैं ना, वो यूज़ कर सकते हैं आप। बहुत ज़्यादा जो एकदम पतले से होते हैं ना कचकड़े के, वो यूज़ ना करें। जो थोड़े हैवी प्लास्टिक के बर्तन होते हैं ना, ये डब्बे होते हैं, वो आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, ये तो अक्सर हमारे सभी के घरों में होते हैं, तो आपके पास उस तरह का नहीं है तो इस तरह का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास ये भी नहीं है तो कोई भी जैसे आजकल लॉक एंड लॉक वाले वो जो प्लास्टिक के बच्चों के टिफ़िन बॉक्स टाइप के आते हैं ना, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। या फिर इस तरह के देखिए प्लास्टिक का बड़ा डोंगा है, ये मेरे microwave के साथ ही आया था। मैं अक्सर इसमें microwave में चावल बनाती हूँ। ये चावल बनाने के लिए microwave के साथ ही आता है। इसमें भी आप सब्जियों को ब्लांच कर सकते हैं। अगर आपके पास ये है तो आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आज मेरे पास ये कांच का बड़ा हैवी टाइप का कटोरा है, बड़ा बोल, इसमें मैं ये सारे आंवले को डाल दूँगी। मैंने यहाँ पे ये 500 ग्राम आंवला लिए हैं। जो भी सब्जी में आपको भाप लगानी हो इस तरह से उसको पहले कटोरे में डाल दें। उसके बाद ये देखिए घर का ये रेगुलर ग्लास है जिसमें हम पानी वगैरह पीते हैं, उसी ग्लास से नाप को बस नाप के बस आपको इसमें आधा या फिर एक चौथाई ग्लास ही आपको इसमें पानी लेना है। कप से नापेंगे तो ये आधा कप पानी है और ग्लास से नापेंगे तो ये एक चौथाई कप, एक चौथाई ग्लास पानी है। बस इतना सा पानी आपको नीचे नीचे डालना है। इतना पानी नहीं डालना है कि सारी सब्जियाँ ही उसमें डूब जाएँ। हमें यहाँ पे सब्जियों को भाप लगानी है। अगर आपको बिल्कुल पूरा उबालना हो ना सब्जियों को कि आपको उसको मैश करना है, तब आप इसमें ज़्यादा पानी डालें। अभी मुझे इसमें सब्जियों को सिर्फ भाप लगानी है तो मैंने यहाँ पे सिर्फ आधा कप ही पानी डाल दिया है। तो चलिए अब इसको ले चलते हैं हम microwave की तरफ। तो सबसे पहले हम microwave का स्विच ऑन करेंगे, मतलब पावर प्लग लगाएंगे और उसके बाद स्विच को ऑन कर देंगे। उसके बाद इसका गेट खोल के, मतलब डोर खोल के, ये जो हमने बोल लिया है आंवले का, इसमें रख देंगे और डोर को क्लोज़ कर देंगे। उसके बाद आपके microwave पे एक microwave का बटन होगा जिसमें microwave लिखा हुआ होगा, उसको हम प्रेस करेंगे। तो जब आप microwave का बटन एक बार प्रेस करेंगे तो ये 900 वाट आपको दिखाएगा, ये मैक्सिमम वाट होता है। दोबारा प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे 600 वाट पे आ गया, फिर 450, फिर 300, फिर 180, फिर 100। या लेकिन हमें जो कुकिंग करनी होती है ना वो मैक्सिमम वाट पे करनी होती है, तो 900 वाट पे हम ये आंवले को करेंगे। जब भी हम कोई भी कुकिंग microwave में करते हैं ना तो उस पर हम फुल वाट पे करते हैं। तो 900 वाट पे सेट करने के बाद टाइम लगा देंगे। तो टाइम मैं यहाँ पे चार मिनट का सेट कर रही हूँ। आधा किलो आंवले चार मिनट में हो जाएंगे। चार मिनट से ज़्यादा का आप एक बार में टाइमर ना लगाइएगा। अगर आपको लगता है कि नहीं हुआ है तो बाद में आप एक मिनट के लिए कर लीजिएगा। टाइमर लगाने के बाद मैंने स्टार्ट का बटन दबाया और आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो ये अंदर टर्न टेबल है ना वो मूव होना शुरू हो गया है और हमारे हम इसमें जो भी बोल में सब्जी डाली है ना वो स्टीम होनी स्टार्ट हो गई है। चार मिनट में ही ये आंवले जो है ना बिल्कुल अच्छे से भाप हो जाते हैं और जितना हमको अचार, मुरब्बा या फिर जैम बनाने के लिए चाहिए होते हैं ना उतने ही बहुत अच्छे से ये गल चुके होते हैं। तो यहाँ पे चार मिनट हो गया है। जब बीप बज जाएगी उसके बाद आप इस तरह से बोल को बाहर निकाल लेंगे, डोर को क्लोज़ कर देंगे और microwave को स्विच ऑफ कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं microwave microwave कह रही हूँ, आंवले का कलर भी बहुत अच्छे से चेंज हो चुका है। और यहाँ पे देखिए मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से इसमें भाप लग चुकी है, बिल्कुल गल चुका है। हाथ से इसी तरह से एकदम टूट रहा है। अचार बनाने के लिए इससे ज़्यादा हमें इसको और गलाना नहीं पड़ता है। बस यहाँ पे ये जो आंवला है ना बिल्कुल अच्छे से भाप लग चुका है। तो फ्रेंड्स इसी स्टेज पर मैं आपको याद दिला दूं कि अगर आपको आज की मेरी ये वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लग रही है या फिर अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में जो बेल आइकन है ना उसको भी प्रेस कर दें। इसी तरह से फ्रेंड्स आप कोई भी सब्जी इसमें भाप लगा सकते हैं। आप आलू भाप लगा सकते हैं, गोभियों को भाप लगा सकते हैं, गाजर को भाप लगा सकते हैं, फ्रेंड्स, अगर आपकी कोई microwave से रिलेटेड क्वेरी है या कोई क्वेश्चन है या फिर आपको कन्फ्यूजन होती है कि microwave को कैसे चलाएं, तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हैं। मैं आपके सारे सवालों का जवाब कमेंट सेक्शन में लिख के दे दूंगी। आगे भी मैं आप लोगों के लिए इस तरह से microwave कुकिंग की वीडियोस लाती रहूंगी। अगर आज की वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। Thank you.